दोस्तो मैं हूँ सिधान नेमा आप देख रहा है मेरा चैनल मिस्टर अकाउंट्स आज है बावनवा वीडियो इसे वीडियो में हम हमारा न्यू टॉपिक स्टार्ट करेंगे जो किये होगा फोर फीचर ओफ शेर्स ठीक है गाइस पिछले वीडियो तक हमने कॉल इन एगर के कॉशन सौल किये थे जिसमें मैंने आपको फचांस वीडियो में एक प्रैट्टिकल कोश्यन कराया था जो कि सिंगल पर बेच नथा है और वीडियो था साथ यह बता दिया कि क्या होता है कोई भी बन्दा पैसे उस पर्टिकल्ड इंस्ट्रॉल्मेंट का पैसा नहीं दे पाता है तो उसको हम गोलते है कि इस बंदे ने इतना अमाउंट नहीं दिया तो यह हो जाता है और कोई बंदा एडवांस में पहले सब्सक्राइब कर दें तो इसे वीडियो में हम फूर फीचर पढ़ेंगे तो सबसे पहले यह नेखिये कि फूर फीचर और होता क्या है तो इसका जाना बहुत जरूरी है क्योंकि अगर हम को यह नहीं पता होगा क्या क्या है ठीक है तो हम इसके कॉर्शन सौल भी नहीं कर पाएंगे बहुत ज्यादा कॉंपलिकेटिड हो जाए ठीक है तो सबसे पहले देखते हैं यह होता क्या है इफ अशेयर होल्डर अनेबल टू पे दा अलॉटमेंड एंड कॉल्स हिस शेयर वर कैंसल बाइद बाइद बोर्ट ऑफ डिरेक्टर आफ कंपनी ठीक है जब भी कोई शेयर होल्डर कि अलॉटमेंड का या कॉल्स का पैसा नहीं दे पाता है यह पैसा देने से मना कर देता है कंपनीप करता है उस उस बंदे के शेयर को रद्द कर देता है तो वराल क्या होता है यह कैनल आता है तो यह सबसे जिए कि माल लिए कि कोई बंदा है जैसे मालो राम ठीक है अब जो राम है उसके पास थे 1000 ओर एक अजार शेयर थे रहां के पास और रहाम ने क्या किया कि एलॉटमेंट का पैसा तो दे दिया ठीक है application allotment first call and second call and final call ठीक है यह चार इस्सारोल मैं जिसमें से application तो दे दिया ठीक है अप्लाय करते हैं allotment भी पे कर दिया लेकिन 1000 शेर से इस बंदे ने फस्ट कॉल और second and final call नहीं दिया ठीक है मतलब क्यों के इमेल करती है कि आप पैसा दो तो क्या हुआ पता है यह जो राम था इसने पैसा ही नहीं दिया इस कंडिशन में क्या होता है कि कंपनी कॉल लेकिन अब कंपनी को इस बंदे के खिलाफ कारवाई करनी पड़ती है वैसी कोट कारवाई नहीं कज़ए क Nous पादम लुगतए भारी कदम अज़नना पड़ता इस बंदे के प्रति क्या है कि अब दैसे खरतिए ैं इसको फार्ट लुगति पैसे मागी जिस गाजिती है तो को मिनें मिन यह सोचते हैं कि हमको इसको में रच्ड कर दें तो इसको एक नोटेस बेशती है कि अगर आप हमको इंस्ट्राल्मेंट का पैसा नहीं देंगे और साथ इंस्ट्राल्मेंट भी लग चुका आप पिछल दो महीने से पैसे नहीं दे रहे हैं अगर आपको पैसे नहीं देंगे तो हम क्या करेंगे आपके शेयर को 14 दिन बार रद्ध कर देंगे तो उस नोटिस में यह लेका रहता है कि भाई साहब अगर आपको पैसे नहीं दे रहे हैं इंट्रेस्ट तो हम क्या करेंगे आपके शेयर को रद्ध कर देंगे 14 दिन बार 14 दिन की मुहलत देती है कंपनी उस बंदे को ठीक है आप जली जली जान लीजिए कि फोर रद्ध के मतलब क्या होता होता है तो ध्यांते सुनिये कि जैसे बंदे के पास 1000 थे ना तो पता है और यह सब्सक्रें के यह मैं ठीक है इसको शेयर ओंडर्ट की लिस्ट से कारडव देती है साथ कसो इसका ड fark biz इसको 14 दिन पहले नोटिस बेजी कि वह यह आप पैसे दे दो इंट्राइस फर्णा आपकी शेर्स को फूल फीट कर लेंगे ठीक है और फिर क्या होता है अगर तो सेवी बंदा नहीं दे रहा है तो कंपनी क्या करेगी उसके शेर्स को फूल फीट कर लेगी एक अजार शेर्स क्या होता है और जो कंपनी के पास तो सब कुछ कंपनी को जाता है यह बंदे का कुछ नाम ही नहीं बजता ठीक है तो यह हो गया कि फीटर आफ शेर्स क्या होता है और कैसे किया जाता है गैस अभी देखिए कि इसका अकौन्टेस का कि शेर्स का जरेखन करवा रहा हूं साथ हर एंटरी का मैं आपको बता हूंघ की कि छैंजन टिक है कि वह सुद्सक्राइब इसको अपहल इसका शुआ कि क्यों हुआ कि क्या होता है कि जब कंपनी माल जीजैसी स्वाष से नसे नहीं तो जब company first call की due की entry कर रही थी तो company ने क्या entry कर रही थी ज़र सोचे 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 company ने यह entry करी थी कि share allotment account debited share allotment account debited की थी और to क्या की थी share capital की थी ठीक है तो obvious सी बात है guys इन 1000 share कभी उसमें वो होगा अब जब यह share उस बंदे के रहे ही नहीं मतलब obvious सी बात है कि share capital account अब यह बंदा हो यह नहीं नहीं तो गए तो क्या होगा यह जो balance है share capital का इसको maintain करने के लिए क्या करेगी company share capital account को उतने call up amount से किजा से अभी तक इसने राम के नाम पर ठीक है इस particular shareholder के नाम पर जितना भी पैसा अभी तक अभी तक share capital account में transfer कर चुकी थी उस पैसे को ही उस पूरे amount को जितना इस particular shareholder के पर चुकी थी उस पूरे-पूरे amount को company debit कर लेगी ठीक है क्या करेगी पूरा-पूरा amount जितना भी अभी तक उसके share capital उसके नाम से share capital account में credit हुआ है उस पूरे-पूरे यह थी दोर्पे की यह था 3 पे का यह था दोर्पे का अब obviously बात है मैंने को क्या बता है कि application का पैसा दे चुका ठीक है तो यह दे दिया यह दे दिया यह मंगी थी बुडा ली थी company ने ठीक है वो ड्यू की entry होगी थी फिर भी बंदेन नहीं दिया असली company बोस्ता है ठीक है तो क्या हुआ इतना पैसा भी तक इसके इसके नाम से घाज हो निये इतना पैसा तीन तीन शेय और तो आठ रुपे पर शेयर इसके नाम से शेयर capital apartment transfer कर चुके है वदला अभी तक company ठीक है वदलब यह क्या है तो अभी तक इतना बुला चुक है लेकिन इसने इसका नाम क्या हो रहा है पूरे जो बुक्स है member shareholder के member पूरा हट आ दिया जा रहा है तो क्या करेगी company बिल्कुल एक्जिस नहीं करेगी यह जितना भी पैसा आठ रुपे के साब से एक हजार शेर्स एट थाउजन रुपीज अभी तक share capital में transfer हो चुके थे तो company बापिस से इन आठ हजार रुपे को क्या करेगी डेविट करेगी ठीक है credit कर चुकी थी लेकिन वो बंदा पैसे खा गया उसे नहीं दिया उसको नाम ही अट रहा है पूरा रध कैंसल ठीक है तो क्या होगा यह होगा आठ हजार से अब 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 यह सोचे कि credit क्या होगा अब गाइस credit होगा कि जो जो installments अभीता कि यह बंदा company को नहीं दिया ठीक है वो क्या होगा credit होगा ठीक है जैसे क्या क्या नहीं दिया इसने मेरम को क्या बताया था application तो दे दिया ना अर्ट्मेंट भी रे दिया फस्ट कॉ नहीं दिया ठीक है शियर फस्ट कॉल ठीक है फस्ट कॉल है तो नहीं दिया थीक है अब तो शेयर क्या है हां एक जरूरी बात किके इस टार्मेंट थी चार थी एक एप्लीकेशन ऐलोट में फिस्कॉल था तो जो सेकेंडु कॉल था वह वह तक बुलाई ही नहीं। तो बिलाई थी इसने पैसे नहीं दिया तो बिलाई नहीं मतलब अभी तक कॉल किया नहीं तो यहां पर यहां नहीं लेकिज उसने नहीं दिया काई सेकेंड कॉल का नहीं लिखेंगे क्यों नहीं लिखेंगे यहां यहां पर नहीं रहीं बदाइं असका मतलब तो यहां पर नहीं आएगा मतलब सिर्फ फस्ट कॉल आएगा यहां पर ठीक है अब यहां के अंट्री होगी शेयर 4-feeture जहां से समझना है कि यह शेयर 4-feeture क्या होता है यह बहुत important कि शेयर 4-feeture क्यों होता है कि जरूर मान इसको जालना बहुत जरूर है तो जब आप सोचिए कि यह जो राम था इसने एक हजार शेयर पे एप्लिकेशन और एलाउटमेंट का पैसा तो दे चुका था ठीक है तो अब ऑबिस सी बात है कि जब हम पूरा पैसा जितना इसके नाम पे था शेयर कैपिटल से निकाल रहे हैं तो हमको क्या करना पड़ेग अब बात आती है जो पैसा उसने दे चुका था उसका क्या करें भाई शेयर कैपिटल के उसमें डेट कर दिया हुआ अब हम क्या करेंगे एक अकाउंट ओपन होगा शेयर फोर फीचर के नाम का ठीक है इस अकांट की थूर हम क्या करेंगी जितना भी पैसा अभी तक उसने दे चुका है उस पैसे को हम इस अकाउंट में प्रांसटर रही जिए तो जला सोची गाइस कि इस बंदे ने कितना खाई खाई पैसे दिया था हां दिया था ठीक है तीन और दो गाता पांच रुपे एक हजार शेयर पे यह बंदा दे चुका था ठीक है तो फाइव इंट तो यह था फूर फीचर ऑफ शेयर कि फूर फीचर का होता कि उसका पॉंसेप था और सांथी सांथ मैंने आपको इसका अकांटिंग ड्रीमेंट बताया पार की कंडिशन में हां अभी यह को प्रीमियम का रफड़ा नहीं था जो नेस्ट वीडियो का गाईस उसमें मैं आप को प्रीमियम की कंडिशन बताऊंगा कि यह था वावनवा वीडियो इस वीडियो में आपको फूर फीचर ऑफ शेयर क्या होता है साथ ही साथ अकांटिंग ट्रीटमेंट कैसे होता है क्या क्या किया दाता है वह बताया ठीक है तो यह था बावनवा वीडियो इस वीडियो म अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो गाइज पीस से जादा जादा शेयर कीजिए इस वीडियो को लाइक कीजिए कोई मुस्के लोग या फिर कोई कंख्यूजन हो तो कमेंट कीजिए एंड जान से जादा सब्सक्राइब कीजिए अलब कि अब भी तक आपने अगर मेरे मेरे चनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको मेरे वीडियो की अप्डेट मिलते रहें ठीक है गाइस हब आप ग्रेग देड़ अ झाल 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 झाल